तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही झटपट 5मिनट में बनने वाली मिठाई की रेसिपी शेयर करूँगी, जो कि बिल्कुल 5मिनट में बन के तैयार होंगे। हमें गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है, पंखे के नीचे बैठ के आराम से इस मिठाई को बनाएंगे और एंजॉय करेंगे। इस मिठाई को बनाने में ना तो हमें दूध की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मावे की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही छेने की। ईजिली हम घर पे इसे बना के तैयार करेंगे, क्योंकि फेस्टिवल आ रहे हैं, दिवाली आ रही है, तो आप झटपट से इन मिठाइयों को बना के और स्टोर करके रख सकते हैं। दिवाली के टाइम बहुत सारे काम होते हैं, तो इस तरह से इन्हें बनाइए और स्टोर कीजिए, हर किसी को बहुत ही पसंद आएंगे। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसे देख पाएँ। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी मैं नई नई रेसिपी अपलोड करते रहती हूँ। तो चलिए फिर इसे हम बना लेते हैं। तो फ्रेंड, इस मिठाई को बनाने के लिए हमने एक कटोरी का माप रखा है। एक कटोरी हमने डिसिकेटेड कोकोनट ले लिया है। उसी कटोरी से माप के मैं आधा कटोरी ले रही हूँ मिल्क पाउडर। तो जो हमने मिल्क पाउडर लिया है ये मीठा वाला मिल्क पाउडर है, तो चीनी आप उसी हिसाब से डालिएगा। तो मैं इसमें दो चम्मच, दो चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं चीनी का पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि मिल्क पाउडर मीठा है तो ज़्यादा मीठी हो जाएगी मिठाई। तो इतना ही हमने चीनी डाला है, परफेक्ट। अब इसमें मैं डाल देती हूँ फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हम इसमें दूध का भी यूज नहीं करने वाले हैं, तो बिना मावा के और बगैर घी बिना दूध का हम इस मिठाई को बना कर तैयार कर रहे हैं। इजीली बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और घर में बड़े हो छोटे हो सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। आप इस मिठाई को स्टोर करके 8 से 10 दिन तक रख सकते हैं फ्रिज में। बस इसे हमने मिला लिया है और इसके अच्छा से मैंने बंधने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दूध की मलाई। तो ये देखिए, मैंने दूध की मलाई ली है, ताज़ी दूध की मलाई है, और इसी से हम इसको बांध देंगे। पूरे अच्छे से हम डाल देते हैं सारे दूध को, और इसके साथ जो दूध है ना मलाई के साथ, उसे भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर देना है मलाई के साथ ही। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा दूध इसमें चाहिए इसको सॉफ्टनेस करने के लिए, तो थोड़ा सा आप दूध डाल सकते हैं, लेकिन जितना हमने मलाई डाला है उतने में बिल्कुल अच्छे से ये बन जाएंगे। और बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इन्हें आधे आधे भागों में बांट दिया है। दूसरे कलर हम डालेंगे इसमें, तो एक भाग में वाइट रखेंगे और एक भाग में हम कलर डालेंगे। कलर आप जो पसंद करते हैं उसको डाल के बनाइए, ये मिठाई बहुत ही ईजिली बन जाती है। अक्सर हम क्या करते हैं, मार्केट से ले आते हैं कलरफुल मिठाइयाँ जो कि बहुत महंगी मिलती है, तो आप घर पे ईजिली इसे बना सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा इसमें रेड फूड कलर डाला है, अच्छे से मिक्स किया बिल्कुल अच्छे से। और एक हमने बटर पेपर ले लिया है, आप इसको किसी भी ट्रे में भी सेट कर सकते हैं। तो मैंने बटर पेपर लिया है, थोड़ा सा मैं इसे घी डाल के और अच्छे से ग्रीस कर देती हूँ ताकि जो बेटर है चिपके नहीं। थोड़ा सा ये चिपकते हैं क्योंकि इसमें हमने मिल्क पाउडर डाला है, तो हाथों पे थोड़ा सा चिपकते हैं। तो बटर पेपर पर हमने घी अच्छे से लगा दिया है और वाइट वाला जो पार्ट था उसे हम नीचे को रखेंगे और अच्छे से इसे हमें इस तरह से फैला देना है। ये देखिए इस तरह से फैलाएंगे और उसके ऊपर ही हम लाल वाले पार्ट यानी पिंक कलर का जो है बनाया है उसे भी हम इसके ऊपर डालेंगे। हमें इसे सेट को बिल्कुल अच्छे से चकोर में करना है, माने एक स्क्वायर शेप में हम इसे सेट करके रखेंगे। तो इस तरह से इन्हें सेट कर, और देखिए स्पैचुला से करेंगे तो क्योंकि स्पैचुला पे लगे नहीं है, थोड़ा सा इस पर घी हमने लगा दिया था तो बिल्कुल अच्छे से ये चिपक नहीं रहे हैं और अच्छे से इसका स्क्वायर हम बना के तैयार कर लेंगे। आप जैसा बर्फ़ी बनाना चाहते हैं उस शेप में इसे बना सकते हैं। मैंने स्क्वायर में इसे बिल्कुल अच्छे से सेट कर दिया है। देखिए थोड़ा सा मैं इसके ऊपर पिस्ता डाल दे रही हूँ, तो बारीक कटे हुए पिस्ता डाल रही हूँ। आप पसंद लाइक इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाना तो है ही आसान। स्पैचुले से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि जो हमने ड्राई फ्रूट डाले वो चिपक जाए, अच्छे से सेट हो जाएंगे। इसके ऊपर थोड़े से हम चांदी का वर्क लगा देंगे कि बिल्कुल मार्केट में जिस तरह की बर्फ़ी मिलती है उस तरह की ये दिखने में लगेंगी। तो ईजिली घर पे हम इस टेम्पटिंग सी बर्फ़ी को बना के तैयार कर लेंगे। इजी रेसिपी है तो इस दिवाली पे आप ज़रूर बनाइएगा, झटपट से बन जाते हैं और बहुत ही अच्छी लगती है। अब मैं इसे सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए रख देती हूँ फ्रिज में ताकि ये प्रॉपर सेट हो जाए। उसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। और मिठाई जो है बिल्कुल अच्छे से सेट हो गई है। देखिए मैं हाथों से छू के भी दिखा रही हूँ कि ये टाइट सी हो गई है। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो मनपसंद पीसेस आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं जैसा आप काटना चाहते हैं इसकी। तो मैं इसे इस तरह से पहले कट करूँगी स्क्वायर में और उसके बाद मैं इसे त्रिकोण भाग में कट करूँगी। और पहले तो हमने स्क्वायर में कट किया, अब मैं इसे इस तरह से कोने-कोने से कट करूँगी। बिल्कुल अच्छी लगती है देखने में, खूबसूरत सी मिठाई बन के तैयार हुई है। दो लेयर में हमने इसे बना के तैयार किया है। मार्केट में जो मिलती है दो लेयर की मिठाई, उस तरह से हमने इसे बना के तैयार किया है। बहुत ही इजी रेसिपी है, तो फ्रेंड आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगा, ये मेरी गारंटी है। अब इसे हम मिठाई को इस तरह से प्लेट में ले लेते हैं। एक एक पीस देखने में कितने खूबसूरत लग रहे हैं, है ना। तो बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है, बिल्कुल मार्केट में जो बर्फ़ी मिलती है उस तरह से। इसको हम सर्व करेंगे इस तरह के प्लेट में। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड चैनल को लाइक करने और सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लगता है, फ्री है। तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमें प्यारे प्यारे कमेंट भी करें ताकि आपके प्यारे प्यारे कमेंट हम पढ़ पाएँ। आप लोग कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है पढ़ने में और हमें आगे बढ़ने की साहस मिलती है कि मुझे कुछ और करना है। तो आप लोग के लिए मैं प्यारे प्यारे इसी तरह से वीडियो लेके आती रहूँगी। तो I hope कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी, तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई मिठाई रेसिपी के साथ।